Hello everyone, welcome to my channel. We will learn today, आज हम लोग जानेंगे प्रमुख देशों के राष्ट्रीय चिन्ह एवं प्रतीक। आप पूरा पूरा वीडियो देखें और अपने नॉलेज को इंक्रीज करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। इसकी पार्ट वन की मैंने वीडियो डाली है, प्लेलिस्ट पे जाकर आप इसकी वीडियो को जरूर देखें। ओके, तो जितने भी competitive exams होते हैं वहाँ से इस तरह के gk क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो पहला जो है क्वेश्चन क्या कह रहा है, वन लाइनर क्वेश्चन, पोलैंड, यहाँ पर आप गौर करेंगे, पोलैंड देश, यहाँ आप गौर करें, ठीक है, पोलैंड देश का राष्ट्रीय प्रतीक क्या है? तो उसका राष्ट्रीय प्रतीक है ईगल। पोलैंड देश का राष्ट्रीय प्रतीक क्या है? ईगल। नॉर्वे देश का राष्ट्रीय प्रतीक है शेर, इसे आप गौर करेंगे। किस देश का राष्ट्रीय प्रतीक गुल आउदी यानी गुलदाउदी का फूल है? तो वह जापान का, यानी गुलदाउदी का जो फूल है वो किस देश का राष्ट्रीय प्रतीक है? तो वह है जापान का। इसे भी आप गौर करें। लाल त्रिकोण किसका प्रतीक है? तो परिवार कल्याण का, यानी ये चिन्ह है, लाल त्रिकोण जो है वह परिवार कल्याण का चिन्ह है। ओके, आप आगे जाने, झुका झंडा किसका प्रतीक है? बेशक इस क्वेश्चन से आप भली भांति परिचित हैं, राष्ट्रीय शोक का, यानी जो झुका झंडा है वो किसका प्रतीक है? इसे भी आप गौर करें, राष्ट्रीय शोक का प्रतीक है झुका झंडा। कबूतर पक्षी का प्रतीक है शांति का। बांह पर काली पट्टी किसका प्रतीक माना जाता है? शोक, दुख और विरोध का। अक्सर आप देखे हैं कि बहुत से लोग अगर शोक, दुख और विरोध का प्रकट करना चाहते हैं तो बांह पर काली पट्टी बांध लेते हैं। लाल झंडा किसका सूचक है? तो क्रांति या खतरे का, यानी दोनों का सूचक है, क्रांति का भी और खतरे का भी। ओके, आप आगे जान लें। चक्र प्रतीक माना जाता है, इसे भी आप गौर करें, चक्र जो है वह प्रतीक माना जाता है, ठीक है। चक्र जो किसका प्रतीक माना जाता है? प्रगति का। लाल रेड क्रॉस जिसका प्रतीक है अस्पताल और डॉक्टरी मदद का जो प्रतीक है वह लाल रेड क्रॉस है। काला झंडा किसका प्रतीक है? विरोध दर्शाने का। उल्टा झंडा जो प्रतीक है वो प्रतीक है संकट का। पीला झंडा ये किसका प्रतीक है? संक्रामक रोगग्रस्त लोगों को ले जाने वाले वाहन का जो झंडा होता है वह पीला होता है। संक्रामक जो भी रोगग्रस्त व्यक्ति होते हैं उसे जब ले जाया जाता है वाहन के द्वारा तो पीला झंडा उसका प्रतीक होता है। ओके ओके, आपने यूनिट कंप्लीट कर ली। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो लाइक करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप कमेंट जरूर करें और बताएं कि आपको किस तरह के वीडियो आप देखना पसंद करते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।